हर ब्यक्ति अपने आप में एक योगी बन सकता है अपने कर्मों से मैं भी भोका ना रहूं साधू ना भोका जाए हमारे यह कोई ड्रेस कोड पॉलिटिक्स में नहीं है सफेद पोशाक पहने हुए तो गाली टोपी पहन लिया कोई निर्दोस मुस्लिम आके बता दे कि मैं निर्दोस था मेरे साथ अन्याय हुआ है कोई नहीं बोल सकता है अगर किसी ने सरकारी संपत्ती पे कबजा किया है तो उसके लिए क्या करूं आरती लेके जाओं थाली से जाओं उनकी अगर हम उसको मस्जित कहेंगे तो फिर बिवाद होगा हमें ग्यान बपी बोल देना चाहिए मुझे लगता है कि भगबान ने जिसको दृष्टी दी है वो देखे न तिर्शूल मस्जित के अंदर क्या कर रहा है बोलने से और भासन करने से समाजिक ने आया जाएगा परिवारवाद जातिवाद यही समाजिक ने आया है किसने रोका था UPA को, किसने रोका था UPA में समाजवाधी पार्टी को किसने रोका था वैस्ट बंगाल में इतनी जनों से TMC की गौशर्मेंट है किसने रोका है माँपLE क्यों माता हैं रो रही है भारत के अंदर लोग अलब संख्यक के नाम पर अपने लिए बिसे सदिकार की मांग करते हैं प्रशन है कि ये बीडियो बनाने के बाद दो मेहने तक क्यों इसको सुरक्षित करके रखा गया था और फिर संसत के एक दिन पहले ही क्यों जारी हुआ दोस्तों को काटा बोलने वाला बेक्ति कभी अगर देश में किसी को रहना है तो उसको राष्ट को सरोपरी मानना होगा अपने मत और मजभ को नहीं मीडिया के रिपोर्टर के रूप में अगर आप तुलना करें तो महरसी नारादी थे Namaste Jai Hind, welcome to another edition of A&I Podcast with Smita Prakash This episode is being filmed in the city of Lucknow which is the capital of the state of Uttar Pradesh Before I introduce my guest, I am going to give you a quote from a bestseller book The Monk Who Sold His Ferrari According to this book, the secret to happiness is very simple Find out what you love doing and then direct your energies towards that My guest today did exactly that He is a monk who found a purpose beyond divine pursuit Yogi Adityanath is the two-time Chief Minister of Uttar Pradesh the state whose population is more than that of France, Germany and UK combined With a population of 230 million making up 17% of India's population UP would be the world's sixth largest country by population if it were a real country A state that was considered one of the most backward in India for over a hundred years A state that sent indentured labourers to British colonies when India was under colonial rule Yet, it's also the state from where independent India got nine of her prime ministers Yogi Adityanath, the two-term Chief Minister of the state is a monk who wears his Hindu identity with pride He's been pilloried for being majoritarian and riding roughshod with Muslims who constitute 19% of the population of Uttar Pradesh For those viewers not familiar with Yogi Adityanath's political beginnings Yogi Ji ji ne 1996 me Mahaant Avedanath ke liye Chunaav Prachas shuru kia 1998 me Mahaant Avedanath ne Sakriya Rajneeti se sanyas liya और अगले अगले लोगसभा चुनाव के लिए उन्होंने Yogi Adityanath को अपना उत्तराधिकारी और उमीदवार घोशित किया और फिर 1998 में Yogi Adityanath 26 वर्ष की आयू में गोरकपूर निर्वाचन क्षेतर से सबसे कम उम्र वाले लोगसभा सदस्य बने Today's conversation with Yogi Adityanath is going to be something which has never been seen before That much I can promise you Pranam Yogi Ji, A&I podcast में आने के लिए धन्यवाद आपके राजनीतिक जीवन के बारे में मैं podcast के दूसरे हिससे में बात करूंगी पहले मैं जानना चाहूंगी कि आप धर्म योगी कब कैसे क्यों बने क्योंकि इतनी छोटे से उम्र में आप में ये त्याग की भावना क्यों जागी आप science की student है तो science और धर्म ये कैसे मिलाब हुआ ठीके सबसे पहले हम लोगों को धर्म समझना पड़ेगा भारत की प्रंपरा को अगर हम जानना चाहेंगे तो भारत ने क्यों लुपासना विधी को धर्म नहीं माना है करतब्य और सदाचार को धर्म को का एक रूप माना है और धर्म को उससे जोड़ करके देखा है धर्म एक बिवस्था है एक वे ओफ लाइफ है जिसको अब एक जिवन पद्दत ही कह सकते हैं वो जीने की एक कला है विज्ञान उसके उन्यन का एक माद्ध्यम है अध्यात्म उसकी चरम इस्तिति यानि साइन्स उसका एक बहुत छोटा सा पार्ट है हम जब भौत इक दिरिश्टी से देखते हैं तो साइन्स का एक अनुवेशन होता है एक एकस्पिरिमेंट हो जाता है लेकिन जब चेतना का विस्तार हम करेंगे तो चेतना का विस्तार अध्यात्म की एक नई उचाईयों तक पहुचाएगा जहां पर बेक्ति किसी कारे का क्यों स्रिष्टा ही नहीं बनेगा बलकि उसका द्रिष्टा भी बन सकता है और यही बैदिक रिश्यों ने किया था इसलिए स्वाभाई करूप से एक सीमित छेतर और एक सीमित भूमिका के साथ आगे जाने के वज़ए उसमें स्वयम परवेश करके देखो क्या है तो बहुत कुछ देखने को मिला है, मिला है तो उन चीजों को लेकर कि इसलिए मैंने अध्यात्म का सहरा लिया और उससे आगे बढ़ करके फिर उस अन्वेशन की यात्रा हमारी लगी भी एक साइंस के स्ट्रेंट के साथ-साथ एक योगी की रूप में उस दिसा में आगे कारे कर रहे है नाथ समुदाई के बारे में कुछ बताईए हमें कि उसमें ऐसी क्या बाद जीत थी जो आप इतनी कम आयूं में आप जुडगे उस समुदाई से देखे नाथ संत्रदाई भारत का राचिन्तम संपरदायों में से एक है यह भारत की एक उस विशिष्ट साधना पतरी का प्रतनिधित्व करता है जो वास्तों में ब्यभारिक ताको लिए वे है और ब्यभारिक दृष्टी है यह दिपी सभी संपरदायों की अपने अपने दर्शन है अपने अपने मंत्र है अपने अपनी पद्दतियां है सब में स्रेष्टता है और उसमें मुझे जो उचित लगा मैंने उस समय वो किया और उस समय के जो स्रेष्ट संतों की परंपरा थी महांत अवेद्य नाजी महराज को मैंने अपने पुझे गुरुदेव की रूप में च वो भी एक, it's a matter of luck भी कहिए, fate कहिए, तो आप, जब आप मिलें उनसे, तो आपको उस वक्त, उसी वक्त पता लग गया था कि ये मेरे गुरू बनेंगे? देखिए, पता किसी को नहीं लगता है, और ये लग भी नहीं है, ये जन्म जन्मांतर का प्रारब्द है, और ये उसी के साथ जुड़ता है, देखिए, आप जिस घर में पैदा हुए हैं, तो आप लिख के थोड़े गए थे, आपका प्रारब्द था, आप ये नाई के मातिहम से कारे करेंगे, जन्सिवा का कारे करेंगे, ये हवी एक प्रारब्द है, ऐसे ही ये हर एक बैक्ति के साथ जुड़ा हुआ है, उसके लिए हमें चेतना को अपने बिराट विस्तार देना होगा, समझ में सबा जाएगा, तो जब आपने अपने घर में बताया कि मैं गुरू से मिला हूँ, मैं घर चोड़ के त्या की जिंदगी बिताना चाहता हूँ, तब घर में रियाक्शन क्या हुआ? नहीं, देखे, कोई माबाब इसके लिए अपनी सहमती नहीं देता है, क्योंकि उनका अपने एक दाइरा है, उनका एक दाइरा है, जो उनका एक सीमिच्छेत्र है, उस सीमिच्छेत्र को ये को बंधन कहते हैं, हमारे यहां कहा गया न, मन एवो मनुष्यानाम काणाम बंद मोक्षयों, ब्यक्ति के बंधन और मोक्ष का कारण उसका मन है, जो सोचता है कि मैं, मैं, मेरा परिवार, ये जब भावना आते हैं तो ब्यक्ति उस तक सीमित रहता है, और यही उसके बंधन का कारण है, जो उस उसकी मोक्ति का माध्यम बनता है, उसकी मोक्स का कारण बनता है, और उस बंधन को जो भी तोड़ेगा, ये बंधन हर एक छेत्र में बिक्ति के जीवन में आते हैं, एक पिद्यार्थी अगर अपनी बंधन को नहीं तोड़ेगा, एक क्लास में ही कहेगा कि नहीं मुझे तो इ में उसी रूप में या कोई कार्मिक इसी रूप में कहेगा मुझे वही काम करना है क्या वहाँ आगे बढ़ पाएगा नहीं बढ़ पाएगा उसको एक बंधन तोड़ना होता है एक क्लास में है क्लास के बंधन को तोड़ करके अगली क्लास में जाता है उसका परमोशन होता ह तो हर एक बेक्ति के जीवन में इस परकार किस्ततिया आती है एक धर्म योगी से आप फिर राजनीती में आए उस सफर के बारे में बताईए और एक और सवाल मेरी में में उठ रहा था जैसे आप बता रहे थे कि एक इंसान जो दुनियादारी और बंधनों से आप निकल चुके हैं तो उस वेराग्य से आप अगर राजनीती में आते तो उसमें कॉन्फलिक्ट नहीं हुआ आप में देखे यही अंतर है धर्म योगी नहीं योगी योगी होता है और मैं एक योगी हूँ धर्म का मतलब क्योड पोजा पद्दती नहीं है कर्म भी धर्म एक समग्र जीवन की पद्दती है धर्म कर्तब्य के पत की पेणा देने वाला उस पत का क्योड अग्रसर करने वाला आग्रही बनाने वाला एक मार्क दरसक है हम उसको किवल पोजा पदेती तक सीमित नहीं कर सकते हैं एक एक योगी के रूप में एक परिवार के बंधन को तोड़ करके समाज के इस बिराटता के साथ अपना जुड़ा हुआ इसलिए उस बिराटता के साथ जोड़ करके अपने आपको कारे करना दूसरा एक योगी का मतलब यह नहीं कि वहां केवल अपने स्वयम की मोख से प्राप्ते करने के लिए या अध्यात्मे कलाब के लिए वह अपने आपको सीमित कर ले अगर समाज के सामने चैलेंज है कोई चनौती है तो सुनौती से जूजने के लिए भी अपने आपको तैयार करें याद रखना साधना की जो सबसे पहली पद्दती आती उसमें सेवा है भक्ती के मार्ग का भी जो नौधा भक्ती की बियोस्ता की गई है भारत की संतों रिशियों ने उसमें पहला मार्ग सेवा है कोई भी साधक सन्यासी या योगी बनता है तो उसके लिए सेवा की मार्ग का नुस्रण करके ही आगे की दिक्सा का मार्ग प्रसस दो पाता है हम लोग भी जब एक योगी की रूप में सारजुनिक जीवन में आए तो सारजुनिक जीवन में किसी पद या प्रतिष्ठा के लिए नहीं बलकि इस कारे के लिए आए कि नहीं यह एक सेवा का माध्यम है और हम समाज के अंतिम पैदान पर बैठे वे बेक्ति की सेवा इस पत पर रहकर के कर सकते हैं और उसी लक्से को लेकर के बेक्ति कारे करता है मैं फिर से उसी बात पर आऊंगी जब आप घर छोड़के निकले थे अभी हाली में आपने देखा एक फोटो आपने ट्वीट किया था और वो वाइरल भी हो गया था जब आप अपने माता से मिलने गए थे तो उस वक्त आपको कैसा लगा जब आप गए थो देखे मैं कई वर्सों के बाद गया था मेरे पिता जी का जो है दिहान तो 2020 में हो गया था मैं उससे पहले उनसे या अपने परिवार के लोगों से कई वर्सों से नहीं मिल पाया था सुम्ज़क से करोना काल खंड परारम हो चुका था लॉकडाउन परारम हो चुका था तो उनके अंतिम संसकार कारिकर में मैं भाग नहीं ले पाया था आपके पिता जी के तो मुझे जब गत वर्स और उसर मिला था तो मैं अपनी माँ से मिलने के लिए ज़रूर गया था तो साभाहिक रूप से एक माँ और पुत्र के बीच में जो संबाद होने चाहिए वही संबाद महाँ पे हुआ आप उनके अंतिम संसकार के लिए नहीं जा पाए पर जब वो आप से मिलने आते थे आप उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे तो वो एक आम नागरिक की तरह आते थे सीएम के पिता के रूप में नहीं आते थे यहां वो कभी नहीं आये है वो मुझे से मिलने के लिए मेरी एक बार उनसे मुलाकत थी नजीमाबाद में और नजीमाबाद में मैं एक चीनी मिलके उत घाटन में गया था तो बहाशन करते हुए मैंने देखा सामने जो है कोई बैठा है तो मैं पैचान गया उनको मैंने कब यह तो मेरे पिता जी हैं लगता है वो सभा के बीच मैं बैटे हुए थे तो फिर मैंने सभासमात होने के बाद अपने साथ के कुछ लोगों से का मैंने का देखो व्यार वाये हैं तो उनको बलाओ थोड़ा मुलाकात करते हैं तो तब मेरी मुलाकात हुई थे जी आपकी छोटी वहन जो है उन्होंने एक इंटर्व्यू में कहा था तीस साल उन्होंने आपको राखी नहीं बांदी 2022 में एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा कि कई वर्ष पहले जब उन्हें पता लगा कि आप घर छोड़के आप योगी बनने के लिए निकले हैं तो उन्होंने कहा कि वो भिक्षा मांगने वाले संतों में आपको ढूंड रही थी और मिले नहीं आप उन्हें बहुत मुश्किल हुआ होगा ना उन्हें देखे इस सब के जीवन में आता है लेकिन मुझे लगता है कि इन चीजों को हमें जो है केवल अपने स्वयम के स्मर्ण के लिए रखना चाहिए और स्वाभाई ग्रूप से सब के जीवन में आता है कई वर्षों के बाद जो है इस चीजें चलती रहती हैं मुझे लगता है यही जीवन है मैं एक इंटर्व्यू का एकसर पढ़ना चाहती हूं सर क्योंकि ये हिंदी अकबार में छपा था और हमारे कई दर्शक हैं जो इंडिया से बाहर रहते हैं वो शायद उन्होंने पढ़ा नहीं होगा ये पढ़के मुझे बहुत कठिन लगा जब मैंने पढ़ा कैसे महसूस कर रही हूंगी वो मैं पढ़के सुनाती हूं उन्होंने कहा योगी के मुख्य मंतरी बनने के बाद कई लोग कहते थे कि आपको शर्म नहीं आती आप मुख्य मंतरी की बहन है और बहन होकर आप चाय की दुकान चलाती है इन हालतों में रहती है मैं उनको एक ही बात कहूंगी मैं गरीब हूं ये मेरा नसीब है शर्म तब आनी चाहिए जब आप कोई गंदा काम कर रहे हो किसी के हक का छीन कर खा रहे हो मैं तो महनत करके अपनी गुजर बसर करती हूं ठीक बात है मैं इसलिए पूछ रही हूं सर क्योंकि आम तोर पर लोग समझते हैं चीफ मिनस्टर हो या फिर सांसद हो विधायक हो इनके इर्दगिर्द लोग जो हैं इतने धनी हो जाते हैं और फिर सारवजनिक जीवन में इसलिए आते हैं कि जो धन कमा चुके हैं उसे प्रोटेक्शन के लिए और एक ये इंटर्विव है आपकी देहन का देखे ब्यक्ति को कभी भी धन और बैभा संतुष्टी नहीं दे सकती है और मुझे लगता है कि सबसे बड़ा योगी वह है जो स्वयम के मेहनत से संतुष्ट है स्वयम के परिस्त्रम से संतुष्ट है दूसरों की मेहनत से कुछ पराप्त करना और फिर उसको छीन लेना यह तो ढगाती है उसके लग-लग रूप देख सकते हैं अब समाज में और मुझे लगता सबसे निंदिन्य करम यही है और यही अंतर है एक योगी और एक सांसारिक मनुस्य में एक सांसारिक मनुस्य के बारे में सास्त्रों में कुछ बातें कही गई है कि वहा तुर्टियां अवस्य करेगा हमेशा भरमित होगा तीसरा वहा हमेशा उसके मन में दूसरों को धोका देने की प्रविड़ती होगी और चौती बात उनके लिए जो कही गई है वह कही गई है कि वहाँ अपनी सीमित रिष्टी से भोश्य का उन्मान नहीं लगा पाएगा इसलिए जो है सारा दूंद तो इसी सब का है पर आपकी तो जैसे आपकी तो ट्रेनी होई होगी ना गुरू जी ने आपको सिखाय होगा लेकिन उनका तो कुछ नहीं ना आपके परिवार का हर ब्यक्ति अपने आप में एक योगी बन सकता है एक योगी बनने के सामर्थे ले सकता है अपने महनत से अपने कर्मों से हम जो कुछ अरजित करें मैं भी भोका ना रहूं सादू ना भोका जाए अगर यह भाव हर ब्यक्ति के अंदर आ जाए तो फिर यह समग्रता सबकी संतुष्टि का कारण बन सकता है सारे विवादों को समाधान कर सकता है जब आप पीठा दीश बने आपके भारत में और भारत से बाहर भी इतने अनुयाई है तो उस वक्त आपको क्या ऐसे किसी ने कहा कि आप पीठा दीश होके भी तो सारवजनेक कारे कर सकते हैं राजनीती में क्यों उतर रहे हैं यह कोई बंधन थोड़ा है यह कोई बंधन किसी के लिए नहीं है हम मनुष्य से पहले हैं उसके बाद योगी हैं यह सन्यासी है और मैंने आपको उताया ना कि एक योगी की रूप में समाज की प्रती जो मेरे कर्तब्य हैं उन कर्तब्यों का निरूहन करू में सेवा को धर्म को में सेवा का माध्यम बनाओ इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है और हम वही कर रहे हैं तो एक सन्यासी का कर्तव यह क्या होता है क्या वही जो एक कर्म कर रहा है अपना यह चाहे पत्रकार हो या फिर राजनीती हाँ हर जीओं हर बेक्ति कर सकता है हर बेक्ति कर सकता है अब मुझे एक पता ही यह कि सबसे बड़े जो है मीडिया की रिपोर्टर की रूप में अगर आप तुलना करें तो महरसी नारादी थे अब मुझे हैं थे की नहीं थे नारची रिपोर्टर चलिए सबसे बड़े रिपोर्टर दो ही थे कि वो हर लोग की सुचना इस लोग में इस लोग की सुचना दूसे लोगों तक पहुंचा दे थे वो क्या थे वो एक सन्यासी तो थे और मैं एक बाद बताओं कि सन्यासी ने किस काल घंड में अलग-अलग छेत्रों में प्रवेस्ट करके कारें नहीं किया हो मैंने तो पत्रिकारते का उधान आपके सामने दे दिया है और भी उधारन हैं बहुत सारे ऐसे उधारन हैं तो अब इसको आप कैसे कह सकते हैं इसको कैसे कह सकते हैं कि नहीं भी है धर्म के बारे में आप कह रहे थे कि it's a way of life सिर्फ पूजा पार्ट के साथ ना जोड़ा जाए उसे अलग भी देखना चाहिए एक बार आपने कहा था लेकिन आपके साथ जैसे आपकी जो वेश भूशा है इसलिए क्या लोगों ने आपको ये नहीं कहा कि अब आप सन्यासी की वेश भूशा जो है वो अलग कर दीजे अब आप राजनीती में जा रहे हैं संसद में जा रहे हैं हमारे हैं कोई ड्रेस कोड पॉलिटिक्स में नहीं है ड्रेस कोड इसमें नहीं होता है होता था ना सफेद पोशाक पहने हुए तो गानली टॉपी पहन लिया ठीक है पहने उसके गूर्प आचण भी करें ना देखी यह भेस वुसा हमारी इसलिए है लोगों की दृष्टी में हमेशा बने रहे हैं और लोग हमारे बिचलन पे उंगले भी उठा सके और विप्रीद परस्तितियों में साथ में खड़े भी हो सके और इसलिए इस प्रकार की वेसबुसा को एक चैलेंज की रूप में स्विकार किया जाता हमेशा कैसे एक दृष्टी भी देती है और साथ साथ ब्यक्ति को पतन के गर्थ से बचाने के लिए भी उसे हमेशा सचीत भी करती है और इस दृष्टी से हम लोग हमेशा उसकी प्रति कैसे मैं चैलेंज समझी नहीं की चैलेंज इसलिए है क्योंकि जो बेक्ती इससे पहले जो आपने नेता की परिभासा की है उस भेज भोसा में रहते थे उनके कर्मों को भी दुनिया जानती है दुनिया ने उस सब कुछ देखा है अपने आखों से देखा है और हमारे सामने भी चैलेंज है कि हमें अपने आपको परफॉर्म करके साबित करना है जिससे मारी पार्टी को हमारे नेत्रत्व को और हमारे इस बाना को भी कटगरे में न खड़ा होना पड़े पर जब आप भगवा वस्तरधारन करके आप संसद में जाते हैं और उसके बाद आप चीफ मिनिस्टर बनते हैं तो एक ग्रूप है जो समझता है कि ये बहुत ही राइट विंग है ये बहुत ही हिंदूत्ववादी है और हर चीज को भगवा कर दिया तो फिर मतलब इस ओन लग रहे कि हर चीज भगवा है देखे मैं पिछले सवाच्छे वर्स से अधिक समय से उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री हूँ जी हमारी पार्टी और हमारे नित्रतों ने मुझे 2017 में मार्च 2017 में दाहित तो दिया था और 2017 से उत्तर प्रदेश में कोई दंगा तो नहीं ह हुआ दंगा होता था तो क्यों हिंदू मरता था क्यों हिंदू की संपति चलती थी अगर दंगा होता था अगर हिंदू मरता था तो मुस्लिम भी मरते थे हिंदू ब्यापारी की संपति चलती थी तो उसके सटेवे मुस्लिम ब्यापारी की संपति भी चलती थी अगर गुं लगता था और ब्यापार प्रभावित होता था तो ब्यापार तो पूरे बाजार का और पूरे मार्केट प्रभावित होती थे एक बैक्तिनी प्रभावित होता था प्रेसेप्सन खराब हुआ था तो यूपी का खराब हुआ था पैचान का संकट यूपी के हर नागरी के सामने आया था क्यों हिंदों के सामने नहीं आया था इसलिए यहाँ एक वह स्थिती है च्छे वर्स में दंगा नहीं हुआ आप देख रहे हैं यूपी में च्छे वर्स में कोई दंगा नहीं हुआ च्छे वर्स में कोई कर्फियू नहीं लगा च्छे वर्स में सारे परव और तेवार सांथिपूर्ण तरीके से संपन हुए ये बड़े बड़ी बातें करने वाले लोग देखें तो कैसे चुना होने नगरनिकाय का चुना और पंचाय चुना यूपी का उपी का और वेस्ट मंगाल में भी पंचायत क्यूआ हुई थे क्या ह可ल हुई थे वे लोग वेस्ट मंगाल बनाना चाहतें देश को जिस परकार से वेस्ट मंगाल में भी टेमसी की गॉर्मेंट ने किया था दोनों में अंतर है हमने ढोंग नहीं किया कोई पाखंड नहीं किया हर एक को चुनाव लड़ने का दिकार थै उसका दिकार है वह उसको मिलना चाहिए वो चुनाव लड़े जीतने की सामरते होगी जीतेगा हमें सामरते होगी हम जीतेंगे हमें सामर्थे नहीं है तो नहीं जीतेंगे और नहीं जीतना चाहिए हमें अगर हमें सामर्थे नहीं है तो लेकिन अगर कोई ब्यक्ति बिरोधी क्यों नहों अगर उसमें सामर्थे है योग्यता है उसको जीतना चाहिए उसका लोक तांत्री का दिकार है कैसे हम उसे उसे बंचित कर सकते हैं लेकिन कुछ लोग सत्ता में आ करके जबरन पूरी बिवस्ता को कैद कर देना चाहते हैं और जो वेस्ट बंगाल में हमको देखने को मिला सब को कैसे वहाँ बिरोधी कारिकरताओं को मारा गया ये चीजें आँखों को खोलने वाली हैं इस पे तो कोई बोलता नहीं इस पे कोई टिपणी नहीं करता है सब मौन है 1990 में कस्मीर में जो कुछ वाव उस सब पे सब लोग मौन थे आखिर ये दोहरा दृष्टी कौन क्यों है और इसलिए पॉब्लिक विश्वास नहीं करते इन लोगों में योगी जी के डर से यहाँ पर आपने एक बार कहा था ना कि एक हाथ में माला है एक हाथ में भाला है तो आपका एक जो आक्रमक तरीका है तो डील बिन माफिया क्या इसकी वज़े से यहाँ पर है ने ने देखे हम लोग तो सजजनों के लिए जितने संवेदन सील है दुरजनों के लिए उतने ही कठोर भी है और इस सासन की रणनीती है सस्त्रेन रक्षते रास्टे सास्त्र चिंता परवर्टते यानि बिवस्था सब की सुरक्सा के लिए और उस से कहें सुरक्सा सब को कानून का राज होगा लेकिन कानून को बंधग बनाने की छूट किसी को नहीं दी जाएगे कोई भी हो कताई नहीं देंगे आपने ये भी कहा था कि कानून जो है वो मानव के लिए होना चाहिए दानव के लिए नहीं पर एक कॉंस्टिट्यूशनल डिमोक्रिसी में सर हर जीव जन्तू के लिए कानून एक जैसा होना चाहिए मतलब शेर भी शिकार कर सकता है गाय के लिए भी उतना ही हक है क्या आप सेर को रोकते हैं क्या आप सेर को बोलिये न जंगल में जाके नहीं रोक सकते आप बोले न कि सेर महराज सिकार मत करिये आपको हम रोटी खिलाएंगे जाहिए रोटी खिलाएए तो वो इमें कह रही हूँ कि कानून में वहाँ की नेचुरल बिवस्था है और वहाँ नेचुरल बिवस्था दंड का प्रावधान यह एक बिवस्था का प्रावधान है और वह बिवस्था प्रावधान कानुन नहीं लागो होती है गैर कानुनी तरीके से नहीं लागो होती है चीफ मिनिस्टर कैसे तेह कर सकते हैं, कौन मानव है, कौन दानव। इंफ्रस्टर के लिए कि आज भी हम कुदाल और फावडा ले करके जाएंगे, कि हमें उसके लिए बुल्डोजर और आदुरिक मसीने चाहिए, बुल्डोजर बाबा उसके लिए नहीं कहा जाता आपको, सर, आप भी जाते, अब इंफ्रस्टर के मार्ग में कोई बाधक होग के सामान गिरा देते थे, अब लैंड का एलाइटमेंट हो रखा है कि यहाँ, हाईवे यहाँ से, युद्ध्या के लिए बनना है, यह बारवण की होते हैं, बनना है, तो सत्ता प्रायुजित माफिया कहा करते हैं, कहते हैं, नहीं अब यहाँ से नहीं बनेगा, हमारी प्राइटमेंट की हिम्मत नहीं थी कि इन माफिया जको रोक सके, आब मजह बताईए, इस माफिया के लिए बुल्डोजर चला करके, इसको धस्त करके, जो अलाइटमेंट सरकार ने तै कर रखा, इस पे ही हाईवे बनेगा, और उसे पे नियम के अनुसार कार्य होगा, यह पै करना इस सरकार का काम है या नही है, यह सरकार का कारया और सरकार यही कर रही है। पर जैसे आपके प्रदेश में 19 प्रतिशत मुसल्मान पॉपिलेशन है और कई लोग कहते हैं उस समुधाय के लोग कहते हैं कि आप वो बुल्डोजर को उनके घरों को तोड़ने में इस्तमाल करते हैं कोई निर्दोस मुसलिम आके बता दे कि मैं निर्दोस था मेरे साथ अन्याई हुआ है कोई बता दे कोई नहीं बोल सकता है और फिर न्याई पालिका तो सब के लिए खुली है न पर जैसे अगर किसी ने कानून तोड़ा है जैसे ये माफिया के लोग हैं पर उनका घर क्यों जरूरी पढ़ गया ने अगर किसी ने सरकारी संपत्ति पे कबजा किया है तो उसके लिए क्या करूं आरती लेके जाओं थालिस जाओं उनकी जब तक होता था उत्तर प्रदेश की जनता क्या चाती है उत्तर प्रदेश की जनता ही चाती थी कि उनको सुरक्सा मिले औ पर इन गुंडा तुत्तों पर इन माफियाज बस सक्ति हो। बीजेपी को प्राप्त जनादेश इस सक्ति के और लगातार इसारा करती है। आम पबलिक के सेंटिमेंट को इसके साथ जोड़ती है। उनने से 20 फीजदी आबादी हो या 100% आबादी। कानूनकाराच सब के हित में है। और वही संब्रिदिक अमार्ग भी आगे बढ़ाएगी। वही प्रदेश में इंप्लामेंट जनरेट करेगी। वही प्रदेश की बेटियों को सुरक्सित करेगा। और यही उत्तरब्रदेश के अंदर किया गया है। का राज हर हाल में होना चाहिए। और सुरक्सा की गारेंटी हर वेक्ति को मिलनी चाहिए। सर्या में एक अधिवक्ता की कोई हत्या कर दे। यह स्विकार ही नहीं हो सकता है। और जो लोग इन माफियाज को संग्रक्षन करते थे तो उनको विधान सवाब में भी संदेश दिया गया था। कि माफिया को बहुत संग्रक्षन दे हो। कि माफिया मिट्टी में मिल जाएंगे चिंता मत करो। आप रिग्रेट नहीं करते हैं या आपने जो कहा। नहीं कहें किस बात के लिए। कुछ भी गलत नहीं था। यही तो आपका आकरामक एक स्टाइल है। उस स्टाइल को बहुत से लोग कॉपी करने लग गया है। या उस स्टाइल को लेकर एक योगी स्टाइल बन गया है। कोई स्टाइल नहीं है। हम लोग एक सामानने उसके तहत काम करते हैं। देखे जो समाज के अनकूल है। एक सामाने नागरी के अनकूल है, प्रदेश के अनकूल है, हम वही करेंगे. विधान सभा में आपके और अखिलेश जी के बीच में, जैसे जब स्पीचिस चलती है, आप कुछ कह देते हैं, फिर वो वापस कुछ कहते हैं, फिर आकरमणा आप, जैसे कोई इंडिया पाकिस्तान मैच चल रहा हो, वैसे चलता है आपका. देखें, कोई इंडिया पाकिस्तान नहीं है, हिंदुस्तान है यह, पाकिस्तान तो दली दरता की नहीं पराकाश्टा को प्राप्त कर रहा है, और उत्तर प्रदेश देश का सबसे संब्रिद राज्य है, उत्तर प्रदेश प्रकरते और प्रमात्मा का प्रदेश है, इतने fertile land हमारे पास है किसान यहाँ पर संब्रिद है संब्रिदी के और अग्रसर हो रहा है इसलिए उत्तरप्रदेश के किसी भी पक्स को चाहे वह सत्ता पक्स हो या विपक्स हो पाकिस्तान से उसकी तुलना नहीं होनी चाहिए इंडिया के बारे में आप क्या कहते है आई इंडिया जो विपक्ष का इंडिया नहीं बोलना चाहिए आई डॉट एन डॉट डी डॉट हर एक उसमें डॉट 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 लगए उसका तो चोला बदलने से पिछले कर्मों से मुक्ती नहीं मिल जाएगे जनता तो पुराने करामातों को देख रही है वो करामात UPA का हो Congress का हो SAPA का हो या फिर जो और लोग है आम आदमी पार्टी का है क्या गदर मचा रखी है इन लोगोंने TMC का हो या जो भी सब की एक जैसी स्तिती है तो इसलिए ये लोग चोला बदल करके देश को भर्मित करना चाहते है देश की जनता लोगतांत्रिक दिससे बहुत परिपक्वा है आपको नहीं लगता कि जिसे विपक्ष कह रही है कि BJP डर गई जब ये INDIA का गठन हुआ तो वो डर के मारे NDA को फिर से उजागर करने की पूशिश करें कौन का कैप्टन कौन है हमारे कैप्टन तो मोदी जी है टीम बीजेपी टीम NDA टीम इंडिया के कैप्टन की रूप में देश को नित्रत्व दे रहे हैं सभी बीजेपी से जुड़े भे सभी दल जित्ते भी हमारे अलाइज हैं वे सब एक नेता की रूप में NDA ने जो अपना मैनिफेस्टो तैयार किया है कौमन मिनिमम प्रोग्रेम अपना जो तै किया है पिछले नौ वर्सों के अंदर वह प्रभावी ढंक से लागू हुआ है समाजिक नयाए बोलने से और भासन करने से समाजिक नयाए आ जाएगा समाजिक नयाए परिवारबाद जातिवाद यही समाजिक नयाए है उस गरीब के घर में सोचाले बने उस गरीब को मकान मिले उस गरीब को रासन मिले उस गरीब को स्वास्ते की सुवधा मिले उस युवा को रोजगार की विवस्ता हो उस किसान के जीवन में भी खुसाली आए उस महला को भी सुरक्सा के साथ सम्मान के साथ जीने का अधिकार मिले किसने रोका था यूपी एको किसने रोका था यूपी में समाजवादी पार्टी को किसने रोका था वेस्ट बंगाल में इतने जिनों से टीमसी की गौ़र्मेंट है किसने रोका है वहाँ पे क्यों वहाँ माताएं रो रही है क्यों वहाँ बेटियां अपने आपको स्वरक्सित मैसूस कर रही है आखिर क्यों नहीं कॉंग्रेस ने 60 वर्सों में जिन 4 करोड गरीबों को मोदी जी ने मकान दिये है किस ने रोका था कॉंग्रेस को देने से किसने रोका था बारा करोड गरीबों को सोचा ले देने से दस करोड गरीबों को आज जो उजला योजना की फ्री में सिलिंडर मिले हैं किसने रोका था इस हाथ में स्मार्ट फोन और टैबलेट पकड़े वे आज का हमारा स्मार्ट यूआ स्मार्ट बनाने से इसको रोका किसने आजादी के बाद 60 वर्सों तक एक कॉंग्रिस ही तो कर रहे थे लोग देश को लोग तंत्र के नाम पे जड़ता पैदा की थी इन लोगों ने जाति वाद को वढ़ावा दिया था परिवार वाद को आगे वढ़ाया था आज़िये आपने कहा था कि आपके राजमें अब युवाओं के हाथ में एक हाथ में पहले हाथ में तमंचा हुआ करता था अब टैबलेट है तो आप तमंचा किसके बारे में गवाद करे थे सपा के सरकार में यही होता था क्योंकि को फिर उसी के हिसाब से न्युक्तियां होती थी फिर न्यायले उसमें रोक लगाती थी उत्तर प्रदेश में जब 2017 में भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनी थी उत्तर प्रदेश का पुलिस बल देश का सबसे बड़ा पुलिस बल है और इस पुलिस बल में डेड़ लाग पु पड़े हैं, तो भरती के लिए क्या हुआ, का साब कोट की रोक है, कोट की रोक क्यों है, पर नियाले ने कोई कारण से रोक आ होगा ना, तो फिर बताया गया कि साब प्रक्रिया गलत थी, मैंने का गलत क्या थी, बताओ मुझे, जब भरती बोर्ड को मैंने बलाया, मैंने का स आप इसमें लीकेजेज के ये संभाव नहीं थे तो मैंने का नयायले ने ठीक तो किया था हमने यूपी पुलिस में पिसले पांच वर्स में एक लाख पैंसट हजार पुलिस की भरती की प्रक्रिया को बिना किसी रुकावट के पूरी की है वे सभी नौजवान जिसमें बीस फीस दी महला पुलिस कार्मिक भी है ये केवल उसी में ने सिक्सकों की भरती में भी आप सोचिए बेसिक सिक्सा में डेड़ लाख पत खाली थे हमने उस परक्रिया को एक लाख चौसट हजार से थिक भरती सिक्सकों की भी पूरी की है बेसिक और सेकंडरी एजुकेशन की बात करो हूँ मैं हायर एजुकेशन और टेक्निकल एजुकेशन की या मेडिकल एजुकेशन के भी मैंने चर्चानी की यह भरती अलग है और ये सब ही प्रक्रियाएं पूरी पारदर्शी तरीके से साथ, पूरी सुचिता के पूर्ण तरीके से संपन हुई है महिला सुरक्षा की बात आप कर रहे थे, तो ऐसे भी होता था उतर प्रदेश में, मैंने खुद कवर किया है कि अगर कोई पीडिता दलित थी, तो वो पुली स्टेशन में जाके अपना F.I.R. नहीं दर्ज कर सकती थी, क्योंकि वहाँ पर कोई यादव S.H.O. था ये सब उतर प्रदेश में बहुत माननीता रखते, क्योंकि गाओं गाओं में ये जातिवाज जो है वो इतना हावी था आज ऐसा नहीं है, आज देखे हमने यूपी में मिसन सक्ती का एक अभिहान चलाया है अब आसक रेकरेंगे की हमारे पास जब सत्रों में हमाई थे तो मात्र 10,000 मेहला पुलिस अधिकारी और कर्मचारी थे कुल कार्मिकों की संख्या हमारे पास 10,000 थे, आज हमारे पास ये संख्या 40,000 है और हमने एक मांज सिकता भी थी कि उन्हें महला कार्मिकों को फिर्ड ड्यूटी नहीं दी जाती थी क्योंकि यूपी के अंदर ऐसा माहूल था लोग इतने भहभीत थे कहते थे कि आप महला पुलिस कार्मी महला पुलिस अधिकारी फिर्ड में जाकर कि कि आप रादियों को फेस कर पाएंगे उन्हीं की सुरक्षा के मैं वहीं कह रहा हूँ यह भी भाव था तो मुझे जब इस प्रतिविदन मिले कि हम भी फिर्ड में महला कार्मिकों ने मुझे इस बात को का कि हम भी फिर्ड में ड्यूटी करना चाहते हैं मैंने का एकदम इनको ड्यूटी मिलनी चाहिए तो फिर यह हुआ कि कैसे इसको क्या जा सकता है हमने एक मिसन सक्तिका अभ्यान परारंब किया यह अभ्यान चला है और इसमें सभलता प्रुवक चला है जिसमें मैंने महला हर महला कांस्टेबल को महला बीट अधिकारी की रूप में नामित किया है और उनकी जम्यदारी है 57,000 से दिक ग्राम पंचैते हैं यूपी में हिस्समें लगबाग 58,000 हैं कुछ नगर निकाए में आये हैं 57,700 के ओँपर अभी भी हमारे पास ग्राम पंचैते हैं वे सब्ता में एक दिन ग्राम पंचैत में जाकर कि गाउं की सभी महलाओं के साथ महला सुरक्सा पर चर्चा करेंगे आंत्रिक या बाह या कहीं सुरक्सा में कोई सेंद लगाने वाला है तो महला कांस्टेबल को बताएंगे और उन सब को पिंक स्कूटर हमने उपलब्द करवाई है महला कार्म की कुछ को करा दिया गया कुछ को कराया जा रहा है ऐसे सहरी छेतर में भी और ये हर सब्ता उनकी जम्यदारी है जाकर के देखना आज आप देख रहे होंगे यहां की बेटियां आज पढ़ने के लिए बाहर हॉस्टल में नहीं रहती आज यूपी में ही अपने कॉलेज में एडमिशन कराती है घर से जाती है अपनी माबाब के साही में रह करके पढ़ा ही कर रही है आज उनके सामने कोई भहे नहीं और अगर किसी ने महिला सुरक्षा में सेंद लगाने का प्रियास किया तो कठोरता पुर्व कोई बेटियां स्वेम निपढ लेती हैं फिर उनसे यह माहूल हमें पैदा करना पड़ेगा यह जो आएंडिया एक ग्रूपिंग बनी है यह महिला सुरक्षा दो हजार चौबेस तक महिला सुरक्षा को एक बहुत बड़ा इशू बनाएगी क्योंकि मनिपूर में जो गैंग रेप का जो मसला हुआ था उसको लेकर कहेगी कि मुदी सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ ज़रूर कहती है लेकिन महिला सुरक्षित नहीं है और मनिपूर का किस्सा उठाएगी तो तब आप बैक फूट पे तो चले गए ना क्योंकि कैसे एक्स्प्लेइन कर सकेंगे देखे एक बात हम सब को समझनी होगी भारत की लोकतांत्रिक विवस्था में हर सम्वेधानिक संस्था की अपनी लक्षमन रिखा है और जब भी उसका ती कर्मन होगा तो दुरुभाग्य से इस प्रकार की स्थितियां बनती है मनिपूर के लिए आप केंदर और राज्य सरकार को दोस्थित उठेरा रहे हैं मनिपूर में सांती होनी चाहिए हर बेक्ती के कामना है क्योंकि पिसले नौ वर्स के अंदर जो इत्यासी कारे पुरुत्तर के राज्यों में हुए है और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में पिसले नौ वर्स के दोरान मनिपूर हो या जम्मू कस्मीर हो जिस प्रकार से सांती बहाली वहां हुई और राज्ट की मुख्यधारा से छेतर जुड़े हैं पित्यासी के आज़ादी की बात पहली बार अनांचल नागा लेंड मेजोरम मेगाले मनिपूर तिरफुरा असाम इस सभी मुख्यधारा के साथ जुड़कर के बिकास की प्रकरिया के साथ तीजी के साथ आगे वड़े थे दुर्भागे से पड़ोसी मुलकों के द्वारा जिस प्रकार की साजिसें कभी-कभी रची जाती हैं और लगातार नौर्थ हिष्ट के मामले में तो इसके साख से हैं कहीं न कहीं जब किसी अस्तर पर अनावस्यक लक्षमण रेखा का अतिकर्मण करके कारे पालिका के कारे में जब कोई संवेधानी मसिनरी अनावस्यक रूप से हस्तक्सेप करेगी जो काम संसत का है जो काम कारे पालिका का है उसमें हस्तक्सेप होगा तो इस प्रकार की दु भाग्यपूर्ण इस्तिती बनती है आप विश्वास करिए मनिपूर मैं फिर से सांती बहाली होगी और वहां पर बीजेपी की गौवर्मेंट जिस विकास की प्रकरिया को आगे बढ़ा रहे थी प्रकरिया आगे बढ़ेगे तेजे के साथ आगे बढ़ेगे पूर्व सेना ओंग्रेस हो या यूपी ए हो या आइन डी आई ये जो गुरूप है यह जो डौट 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 गुरूप है यहां गुरूप अपनी हाँ देखे ना बेटी मणिपूर की हो या रजस्थान के यूपी हो या बिहार या वेस्ट बंगार हर बेटी को सुरक्सा मिल चाहिए और ये किसी भी सरकार की स्रोच प्रात्मिता होनी चाहिए लेकिन प्रस्ण है देश की जनता भी करना चाहेगी इन लोगों से कि ये बीडियो बनाने के बाद दो मेहने तक क्यों इसको सुरक्सित करके रखा गया था और फिर संसत के एक दिन पहले ही क्यों जारी जिस दिन संसत चलनी थी उसी दिन क्यों जारी हुआ इसके पीछे क्या साजिस नहीं दिखती है और इस्तिरता पैदा करना इसका उद्देश से नहीं है इसके नाम पे भारत को बदनाम करना और भारत की लोकतांत्रिक बिवस्ता को बदनाम करने किसकी साजिस नहीं है जो ल हम लोगों को इन चीजों को भी देखना होगा और इससे सतर्क होकर के ही हम सांती भी बहाली करेंगे साथ-साथ आम जन्मानस का विश्वास मोधी जी के प्रती है और फिर से मोधी जी के नित्रुत्तों में एंडिये की गॉवर्मेंट बनेगी इसमें दोहजार चौबिस में क जो एनिमीज हैं चाहे चाइना हो या फिर पाकिस्तान हो वो हमारे बीच जो लोग हैं और जो फिजर्स हमारे बीच हैं जो दरारे हैं हम लोगों के बीच उन दरारों को और डीप और गहरा करना चाहती है तो इस मनिपूर के किसे को ही लेकर उन्होंने कहा कि हो सकता है कि उ लोग लोकतंत्र वादियों को अपने देश में कुचलते हैं उनको मनिपूर और भारत का लोकतंत्र कैसे अच्छा लग सकता है और आपका राज भी नेपाल से जुड़ा हुआ है आप भी एक किसम से आप भी एक फ्रॉंटियों स्टेट है हमारे यहां कोई दिक्कत नहीं आए थे तो क्या प्रसे बीजेप्पी के लिए उत्तर भृदेश में सभी जोड़ियां आचटि रहा हैं 1014 में इस सब मिलकर के लड़ चुके हैं 2017 में 2010 में 2002 में 4 चुनाओं मोदी जी के नित नत्रितों में भारतिय जंता पारेया और एंडिये ने बिराट बहुमत के साथ में सफलता प्राप्ति की है और 2024 में उतरप्रदेश भी और देश भी इंतजार कर रहा है देश को धोका देने वाले देश की जनता को जाती मत और मशव के आधार पर बांटने वाले समझिक नयाय के नाम पर परिवारवाद और जाती वाद को प्रस्रे देने वाले अपने राजनितिक स्वारतों के लिए देश को आतंगबाद, नकसलवाद और अलगावाद की भटी में जोंकने वाले तत्तों को ये देश कभी स्विकार नहीं करेगा उनकी पार्टियां सब कहते हैं कि आपकी पार्टी है जो एक ही एक सिस्टम लाना चाहती है और उस सिस्टम के अंतरगत आप जुडिशरी को, इलेक्शन कमिशन को, मीडिया को सब को दबा के रखते हैं और यूसी सी भी उसी में कह रहे हैं कि उनिवर्सल सिविल कोड भी उ और हम नयाए की बात करते हैं, हम समचिक नयाए की बात करते हैं और परिवार में नयाए नहीं कर पा रहे हैं, इस सुरवात परिवार से तो करो, साधी ब्याव का हो, या संपत्य और विरासत का मामला है, यह सब पर एक समान रूप से लागू होना चाहिए, वन नेसन, वन कि थियूरी लागों तो होनी चाहिए अगर एक देश के नागरिक है और दुरभाग्य है कि दुनिया के अंदर अल्प संख्यक सुम्दाए अपने लिए बिसेस अधिकार की मांग नहीं करता है और बहुत संख्यक समाज के साथ जुड़ने की बात करता है और भारत की अंदर ये लोग अल्प संख्यक के नाम पर अपने लिए बिसेस अधिकार की मांग करते हैं भारत के कानून को हरे एक को श्विकार करना चाहिए और उसी में सब की सुरक्सा और सब की संब्रिदी नहीं थे जी मैं वापस उतर प्रदेश पे आती हूँ राम मंदिर लोग कहते हैं कि आपके भागे में ही शायद लिखा था कि मंदिर आपके कारेकाल में होगा गोरखनाक पीठ और अयोधिया मंदिर इसका संबंध है अगर आप हमारे दर्शकों को बताए देखे प्रदान मंतरी मोदी जी ने आजादी के अमरित महत्सो को जिस भब्यता और दिब्यता के साथ आयुजित किया है देखे जब देश 1947 में आजाद हुआ था दुरभागे से उसके एक दिन पहले देश का दुरभागे पुन विभाजन भी हुआ बहुत सारे लोग देश की आजादी के जश्न में उस समय सामिल नहीं हो पाए होंगे या उस समय के कोई चस्मदीद आज के दिन पे बताने के स्तिती में नहीं रहता है बहुत कम लोग होंगे जिनको उस समय की घटनाओं के बारे में प्रकार की स्तिती जानकरी होगे लेकिन हम सब कह सकते हैं आज की हर पीड़ी का हर नागरी कह सकता है कि जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरा किया था तब हमने देश के जस्न के साथ सहभाकिता की थी हर घर पे तिरंगा पेना करके हर गराम पंचायद और हर नगर निकाई कह सकता है कि साथ हम भी भागिदार बने थे क्योंकि हमारे घर में अमरित महत्सोव हमारे गाओं में बना हुआ है हमारे नगर में बना हुआ है यह कारिकरम सफलता पुरवक संपन हुआ और आजादी के अमरित महत्सोव के मुख्य संबोदन में प्रधान मंतरी मोधी जी ने देज सौसियों को कुछ बात कही थी कुछ संकल पर दिलाए थे कि 2047 में अगर भारत को दुनिया की एक महासक्ति की रूप में स्थापित करना एक विक्सित भारत की परिकलपना को अगर साकार करना है तो उन्होंने कुछ संकल पर दिलाए थे जो पंच परण की रूप में जानी जाते हैं इस पंच परण में विरासत का सम्मान भी है गुलामी के इंसों को सर्वता समाप्त करना भी है और नागरी करतब भी है अयोध्या में ऐसे राम जनम भूमी का मंदिर निर्मान का कारे है यह उसी विरासत का सम्मान है जो कारे आजाद भारत में 1947 में होना चाहिए था लेकिन दूर दरसिता का भाव भारत की परंपरा और भारत की संस्कृत की परति दुराओ स्पस्ट दिखाई देता है अनिथायत विवाद 1947 में सुलज सकता था 1949 में सुलज सकता था इसके बाद भी सुलज सकता था कभी सुलजनी नहीं दिया गया आखिर यह आज कैसे सुलज गया कोई विवाद तो नहीं हुआ बड़ी दावे लोग करते थे कुछ भी तो नहीं आसांती बनी हुए उत्तर प्रदेश में तो और यह मेरा सोभग्य है कि जब एक और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में उनके मार्क दर्सन में अयुद्य हमें भग्मान नम का भव्य मंदिर का निर्माण कार्य से राम जन भूमी तीर्त छेत ट्रस्ट के द्वारा संपन किया जा रहा है बनाए जा रहा है और देश भर से सयोग मिला है तो स्वाभाई कृप से मुख्यमंत्री के साथ साथ एक राम भग्मान राम के भक्त की रूप में भी तीन पीडियों का प्रतनिद्ट करने का मुझे औसर मिला है तीन पीडिय कैसे मेरे पुझे दादा गुरू जो थे महंत दिखविजे नाच्जे 1949 में उस अभिहान के हिस्स्ते थे जब राम लिल्ला का प्रकट्टी करन हुआ था और उस समय की कॉंग्रेस की सरकार जबरदस थी राम लिल्ला को राम जनम भूमी से हटाना चाहती थी और फिर उसके बाद के आंदोलन का पूरा जो भी उस समय सपोर्ट था वहा गोरक स्पीट से उपलब्द कराया गया था उस समय जो केस दायर हुए थे उन सभी चीजों के सभी चीजों की उपलब्द था वहां से हुई थे 1983-84 में जब से राम जनम भूमी मुक्तियग्य समिती बनी थी राम जनम भूमी मुक्ति के लिए उसका नित्रतों मेरे पुझे गुर्दियों महंत विदे नाजी महराज ने किया उस पुरे आंदोलन का नित्रत्व रास्टे स्वेम सिवक संग और विश्व हिंदू परिशत के नित्रत्व में मार्क दर्शन में पुझे संतों की मार्क दर्शन में उसका नित्रत्व उन्हों ने किया और जब प्राम जनम भूमी मैं भवे मंदिर निर्माण की आधार सिला प्रधान मंतरी मोधी जी के करकमलों से रखी गई तब प्रदेश का मुख्य मंतरी मैं स्वयम था तो मेरे लिए तो यह बहुत ही गौरोपूर्ण छण था काणे का आनंद भी मिलता है और दोश्यता विरासत का सम्मान भी हम इस रोप में कर पा रहे हैं जब जो अपने कारोकाल में सौ बार आपने दर्शन कीये हैं काशि विश्वनात मांदिर किया ग्ग्यानवापी मस्जित को ले कर मैं इसलिए पूचती हूँ क्योंकि आप गोरखनात पीठ के पीठादीश के नाते भी पूछ रही हूं, क्या इस प्रॉब्लेम का कोई सोल्यूशन है? देखे, अगर हम उसको मस्जित कहेंगे तो फिर बिवाद होगा, हमें ग्यान बापी बोल देना चाहिए, वो ग्यान बापी है, और माने नायले में गया है, माने नायले स्वेम देख लें, अगर वहाँ साक्से हैं, बहुत एक साक्से हैं, सास्तरी परमान होंगे, अन्यप्रात अत्युक परमान भी होंगे, तो सौभाई करूप से इस पे निर्णे को होना चाहिए, और मैं अपील करूँगा, मुस्लिम समाच से भी, देखे हमें आज विकास के बारे में चर्चा करनी चाहिए, पाकिस्तान की दुर्गती और उसकी दलिदर्दार की चीना जप्टे आप देख रहे होंगे, क्या दुर्गती प्राप्त कर रहे हैं, दोस्तों को कांटा बोलने वाला ब्यक्ती कभी उसके उपर पुस्प की वरसा नहीं होती है, उन कांटों से ही उसके सरीर भी चलनी चलनी होते हैं, आज जो पाकिस्तान में हो रहा है उसके कर्मों का फल है आज जो भुक्मरी का सिकार पाकिस्तान बना हुआ है यहाँ अपने कर्मों का फल भोग रहा है इसलिए पुरानी गल्तियों की फुन्रा विर्ती न होने दे बहुत सांति पूंड तरीके से उपलब दसाक से जो इस बात को परमानित करते हैं मुझे लगता है कि भगबान ने जिसको दिरिष्टी दी है वो देखे न तर्सूल मस्जिद के अंदर क्या कर रहा है हमने तो नहीं रखे न वहां तो सुरक्सा है सेंटरल फोर्सेज है उनके मुत्वल्ली है ताला चाबी उनके पास रहती है तर्सूल कैसे वहां बने वे जो तिरलिंग है देव परतिमाएं है पूरी दिवाले चिला चिला के क्या कह रही है और उसके बाद भी हम जान बूच करके देखे एक होता है कि जन्व से दिखाई नहीं देता है हम मान सकते हैं कि दिव्यांग है जन्वांद है द्रिष्टिवाधित है एक जान बूच करके ढोंग करे जो द्रिष्टिवाधित है उसको दिशा दिखाई जा सकती है लेकिन जो ड्होंग कर रहा है उसको कोई दिखा नहीं सकता है आप ड्होंगी किसे कह रहे हैं मैं इसलिए कह रहा हूँ न जो उन परमानों को नकार रहा है उन परमानों के बाद भी एक कहता है कि नहीं साब तो जबरदस्ती वाली बात करते है देखे आप इत्यास में तोड़ मरोड कर सकते हैं लेकिन उन इत्यासिक साक्सियों के साथ में जो वहां की दिवारें चिला चिला के कहती है और उन एत्यासिक साक्सियों को भी देखने के आउस सकता है और मुझे लगता है कि ये प्रस्ताओ मुस्लिम समाज की तरफ से आना चाहिए किसाब एत्यासिक गल्ती हुई है और उस गल्ती के लिए हम चाहते हैं समाधान हो आपने मुस्लिम समिधाय के साथ कोई आफ देखें हमने अपने तरफ से कोई पहल नहीं की है कोई पहल करना चाहेंगे तो जरूर विचार करेंगे आपने पाकिस्तान का जिक्र किया योगी जी एक और बात चर्चा में आई है वो सीमा हैदर का जो केस है उन्होंने अपील भी किया है योगी जी और मोदी जी आप दोनों मुझे वापस मत भीजिये मैं पाकिसान वापस नहीं जाना चाहती पब जी के माध्यम से ये रिवर्स लव जिहाद कहा जा रहा है कुछ लोग इसे वो टर्म दे रहे हैं देखे ये सुरक्सा एजिंसिया उसको देख रही है और जो भी रिपोर्ट आएगी उसके इन सारवाद में इसमें विचार करेंगे भारत से भी एक लड़की जो है वो पाकिस्तान चली गई और उसने भी अपना देहर पर देख रहे हैं और समंधित एजिंसिया इसमें काम कर रही होंगे सर एक मैं सवाल पूछूँगी कि साउथ एशिया में भारत का रोल आप क्या विजन करते हैं कि क्या होना चाहिए क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि हम विश्व गुरू का जो सपना देख के चले हैं वो थोड़ा ओवर एंबिशियस है तो साउथ एशिया में और ग्लोबली आप का विजन क्या है भारत देखे मैंने कहा ना पिछले नो वर्ष में प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रतों में भारत ग्लोबल लीडर की रूप में स्थापित हुआ है कोई संदे नहीं कि प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रतों में अगले तीन वर्षों के अंदर भारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थ विवस्ता की रूप में स्थापित न हो जाए जरूर होगा दुनिया के अंदर भारत की अपनी एक पैचान बनी है भारत के बारे में लोगों के दृष्टिकोन में बदलाव आया है और जो भारत के बारे में कहा जाता था आज प्रधानमंत्री मोधी जी के नित्रुतों में वस्साकार हो रहा है सर अंत में एक सवाल जुरूर पूछूंगी क्योंकि ये महराश्टा सदन में हुआ था कि एक विधायक ने कहा था कि जो नारा चल रहा है कि भारत में रहना होगा तो बंदे मातरम कहना होगा और उनके मजभब में ये उन्हें पर्मिशन नहीं देता कि आप खुदा के अलावा किसी और के बारे में आप सिर छुका हैं, किसी और के सामने, देखे, देश संविधान से चलेगा, मत और मजभशे नहीं, देखे, मैं इस्वर का भक्त हूँ, इस्वर मैं अगात निश्टा रखता हूँ, लेकिन किसी पाखंड में विश्वास नही करता हूँ आपने देखा होगा जब मुझे हमारी नौकर साही ने कहा कि नोड़ा लोग नहीं जाते चिपनिस्टर को नहीं जाना चाहिए मैं उसको उलंगन करके नोड़ा गया कई बार गया आधा दरजन बार जा चुका हूँ दूसरे बार मुझे कहा गया कि रात्री में सीम को बिजनौर में निवास नहीं करना चाहिए तो मैं जान बूच करके वहां रुका और मैंने पूछा मैंने कभी क्यों निवास करना चाहिए तो उन्होंने कहा साब दुआरा सी cumulative बन सकता है तो मैंने कहा मैं दुआरा भी सी एम बनूंगा चिंता मत करो दूसरा सवाल यह नहीं है सवाल यह है कि मैं प्रदेश का सी एम हो आप यह बोलिये ना किसाब ओहार रहने की बिवस्ता नहीं है तो जो भी guest house होगा उसी में रहेंगे ना आकर कोई तो रहता होगा एक कमरा चाहिए मुझे तो सोने के लिए टक्ता चाहिए ओडने के लिए कमबल चाहिए तो कुछ चाहिए थोड़ा है तो इसमें जो है क्यों आप इस परकार की बातें करतें मैं गया था रुका था वहाँ पे ऐसे ही आगरा की सरकिट हाउस के बारे में कह जाता था यानि मुझे पहले पता नहीं कोई सीम रुका की नहीं रुका लेकिन कि वहाँ सरकिट हाउस में जो सीम रुकता है अब सकुन हो जाता है तो मैंने का पूछा मैंने का भी क्या अपसकुन होता है पुणे का साब जो है उसकी कुर्सी चली जाती है तो मैंने का जो कुर्सी कल जानी हो आज चली जा लेकिन मैं रात्री को रुकूंगा यही फिर किसी ने का साब यहां पर प्रेत आत्माता है आता ही है तो मैंने का कम से कम उनसे वारता करने का उसर मिलेगा ना रातरी में तुम सब सोज आओगे तो कम से कम किसी से बाच्चीतों करूँगा रातरी में कि भई कौन हैं क्या हैं तो पाक्खंड में हमारा कतई विश्वास नहीं है एक और इसलिए मैं इस बात को कह सकता हूँ कि भारत का बहुश्य उज्वल है और 2024 में फिर से प्रदान मंतरी मोधी जी की लेटरसिप में NDA बहुमत के साथ आएगी इसमें कोई संदे किसी को नहीं होना चाहिए और बंदे मातरम मैं वापस आती हूँ वो उसे घर्म के साथ जोड़ना चाहिए कि नहीं मैं क्या कह रहा हूँ मैंने पहले कह दिया ना संबिधानिक बिवस्ता से देश संबिधान से चलेगा मत और मजभ से नहीं आपका मत आपका मजभ अपने तरीके से होगा अपने घर में होगा अपने मस्जित अपने इपादत गाह तक होगा सड़क पे प्रदर्सन करने के लिए नहीं और इसको आप जो है किसी भी अन्य तरीके से दूसरे पे थोप नहीं सकते हैं अगर देश में किसी को रहना है तो उसको राष्ट को सरोपरी मानना होगा अपने मत और मजभ को नहीं और मत और मजभ सेकंडरी प्रशन है नेशन फर्ष्ट है धन्यवाद योगी जी आप एनाइ के साथ बात करने के लिए धन्यवाद और है नमस्ते जैहिंद क्लिक यह तो वाच्ट प्रिविस एपिसोड़ प्रिविस एपिसोड़